हाय गाइस, आप लोगों ने बहुत सारे स्क्रब पैड्स यूज़ करे होंगे, लेकिन आज जो मैं दिखा रही हूँ ना scotch brite का ये स्क्रब पैड, देखिए इसका review और फिर इसको यूज़ करके देखना। एक पीस जो है फिफ्टी फाइव रुपीज़ का आता है और इसका मटेरियल, स्क्रब का मटेरियल स्पॉन्ज का है और इसके ऊपर ना स्टील के लूप्स दिए हुए हैं, पूरे स्पॉन्ज पे दिए हुए हैं। तो बेसिकली टू इन वन है, ये आपके स्पॉन्ज का काम भी करेगा प्लस स्टील वाले का भी करेगा। टेक्सचर इसका रफ़ है लेकिन ग्रिप अच्छी है और छूने से ऐसा लग रहा है कि इसको यूज़ करेंगे तो शायद हाथ वाथ फिंगर विंगर छिलेंगी, लेकिन ऐसा कुछ भी नहीं है। और ये स्क्रब की डायमेंशन है टेन सेंटीमीटर बाय एट सेंटीमीटर और देखो इसके कॉर्नर्स यहाँ पे इस तरीके से सील किए हुए हैं और शेप तो ये वापस वहीं आ जाता है, कितना भी कर लो। स्टील के सारे बर्तन आप इससे साफ़ कर सकते हो, फिर चाहे वो दूध का भगोना हो या कोई जली हुई कढ़ाई हो या कोई भी स्टील का बर्तन, उसको ये एकदम बढ़िया साफ़ करता है। और इसमें झाग देखो ज़रा कितना सारा झाग होता है। प्लस पैक बोलता है कि आप इसको किचन स्लैब क्लीनिंग के लिए, गैस स्टोव को क्लीन करने के लिए, किचन टाइल्स को क्लीन करने के लिए यूज़ कर सकते हो, बट मैं बेसिकली तो बर्तन ही धोने के लिए यूज़ करती हूँ इसको। और ये स्क्रब बहुत लंबा चलता है, इसका कुछ नहीं बिगड़ता। अपने जो ग्रीन वाले स्क्रब आते हैं कितना चलते हैं, ये आराम से तीन चार महीने के लिए चल जाता है। ओवरऑल तो हेट प्रोडक्ट है, मैं इसमें ड्रॉबैक ढूंढ रही थी, एज सच मुझे कुछ मिला नहीं, बस एक ही पॉइंट है कि जो नॉन स्टिक बर्तन है ना उस पर इसको यूज़ मत करना, क्योंकि जो इसमें स्टील के स्क्रब लगे हुए हैं ना उससे ये नॉन स्टिक कोटिंग ख़राब हो जाएगी। तो ओवरऑल इस प्रोडक्ट को ट्राई करना तो बनता है, पूरी चिकनाई वगैरह सब निकाल देता है बर्तनों में से। अब भी अगर कोई डाउट हो तो कमेंट्स में पूछ लेना, और video पसंद आया तो Subscribe. बाय बाय।